Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, हेमंत एलपी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम CTET में आने वाले प्रश्नों को कैसे आसानी से सॉल्व कर लें कम समय में, उसके लिए हम पैंसठ कीवर्ड जो है या पैंसठ टैग वर्ड को पढ़ लिए हैं जो पॉजिटिव टैग वर्ड है। तो पॉजिटिव टैग वर्ड के साथ साथ अगर हम निगेटिव यानी नकारात्मक टैग वर्ड भी जानेंगे तो हमको प्रश्न सॉल्व करने में और भी आसानी होगी। अर्थात जितने भी पॉजिटिव टैग वर्ड होते हैं वो सब आपके ऑप्शन में सही होते हैं, जबकि जितने भी Negative tag word होते हैं ये सब आपके ऑप्शन में क्या होते हैं, गलत होते हैं। लेकिन कब? जब नकारात्मक ना पूछे तब। जब पॉजिटिव पूछे तो पॉजिटिव वाला सही रहेगा और निगेटिव वाला गलत। लेकिन जब प्रश्न ही नकारात्मक पूछ लेगा तो नकारात्मक ऑप्शन ही क्या हो जाता है, सही हो जाता है। तो आप अगर इस बात को समझे ना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे सही से समझ सकते हैं कि क्या आपने कहा कि मतलब जब पॉजिटिव क्वेश्चन आता है तो पॉजिटिव ऑप्शन सही होता है, जब निगेटिव क्वेश्चन आता है तो निगेटिव ऑप्शन ही सही होता है। और ये सारे आपके ऑप्शन तब गलत होंगे जब आपका प्रश्न पॉजिटिव रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग नकारात्मक शब्द। कौन कौन से शब्द अगर आपके ऑप्शन में आते हैं तो वह आपका ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा। जैसे अगर बाल केंद्रित शिक्षा में बालक को कहा जाए रट्टा मारने का, दो का पहाड़ा रट के आना, दो का पहाड़ा याद करके आना, तो याद करना, रट्टा मारना, रटंत ज्ञान, कंठस्थ ज्ञान, प्रत्यास्मरण मतलब भी याद करना, स्मरण भी याद करना। कोरी स्लेट का मतलब जब शिक्षक छात्र को समझता है कि उसके दिमाग में कुछ नहीं, वह एकदम कोरी स्लेट है, उसको बस रटवाने का कार्य ही हमारा है, तब समझ लीजिए कि सारे ऐसे ऑप्शन आपके क्या होंगे, गलत होंगे। अगला है व्याख्यान विधि। दोस्तों बालक बहुत छोटा है और व्याख्यान विधि आपको डिग्री कॉलेज में काम देता है कि कोई शिक्षक आया, पूरे पाठ की व्याख्या किया और चला गया। तो ऐसा अगर छोटे बच्चों के सामने आप करेंगे, आप पीएचडी किए हैं, बीएड किए हैं, बीटीसी किए हैं, तो अगर आप छोटे बच्चे के सामने व्याख्यान विधि अगर कर देंगे तो बच्चे को कुछ समझ समझ में नहीं आएगा। इसलिए व्याख्यान विधि अगर किसी भी ऑप्शन में आप देख रहे हैं तो वह ऑप्शन आपका गलत होता है। दोस्तों अगर कहीं पे केवल शब्द आ जाए, मात्र शब्द आ जाए, सिर्फ शब्द आ जाए या ही शब्द आ जाए या भी शब्द आ जाए, तो ऐसे ऑप्शन ज्यादातर बाल केंद्रित शिक्षा का विरोध करते हैं, अर्थात ऐसे ऑप्शन हमेशा गलत होते हैं। दोस्तों, शिक्षक का कठोर रवैया किसी भी ऑप्शन में आपको लगे कि वह ऑप्शन शिक्षक केंद्रित है, अर्थात शिक्षक बड़ा दबाव बच्चों के ऊपर बना रहा है, दंड देने का, कोई और बोझ हतोत्साहित करने का दबाव बना रहा है या भेदभाव कर रहा है, तो ऐसे ऑप्शन हमेशा आपके गलत होंगे। दोस्तों, लैंगिक भेदभाव अगर शिक्षक कर रहा है कि गणित में तो सिर्फ लड़के लड़के ही तेज हो सकते हैं, अंग्रेजी में सिर्फ लड़कियां ही तेज हो सकती हैं, चाय केवल लड़कियों का ही बनाना काम है, अगर ऐसा कोई भी लैंगिक भेदभाव वाली बात अगर आपके ऑप्शन में कर रहा है तो वह ऑप्शन हमेशा गलत होता है। फिर सातवां जो है, बच्चों के विचार को महत्व न देना। जब बच्चे के विचार को महत्व न देने वाला ऑप्शन आ जाए तो समझ लीजिए कि वह ऑप्शन बाल केंद्रित नहीं है, अर्थात वह गलत होगा। मातृभाषा को महत्व न देना, तो मातृभाषा को महत्व न देने वाले सारे ऑप्शन गलत होंगे, क्योंकि बच्चे को सिखाने के लिए आप उसकी भाषा का भी प्रयोग कर सकते हैं, मातृभाषा का भी प्रयोग कर सकते हैं। <coughs> ऐसे ही दोस्तों नौवां ऑप्शन है त्रुटियों को महत्व ना देना। जैसे कोई बच्चा गलती कर दिया तो आप बस गलत काट दिए, उसको कुछ नहीं, बस तुम्हारा गलत है तो गलत है, उस कोई मतलब है आप नहीं उससे, तो त्रुटियों को महत्व नहीं दे रहे हैं तो यह भी ऑप्शन आपका क्या है, गलत होगा। अगर निष्क्रिय यानी सहगामी क्रिया नहीं हो रहा है, छात्र और शिक्षक दोनों निष्क्रिय हैं, तो ऐसे ऑप्शन हमेशा गलत होंगे। अगर कहीं पर भी ऑप्शन में केवल व्यावसायिक शिक्षा देने की बात कर दे, केवल रोजगार परक शिक्षा देने की बात कर दे, या उच्च शिक्षा देने की बात कर दे, या दोस्तों ग्रेड या अंकीय शिक्षा देने की बात कर दे, सारे ऑप्शन गलत होते हैं। ग्रेड या अंक हम बच्चों को नहीं देंगे। हम जो है बच्चों का मूल्यांकन बस इसलिए करेंगे कि बच्चा कितना सीख पाया या उसके सीखने में कितनी कमी रह गई। अगला है दोस्तों, कहीं पे तकनीकी या वैज्ञानिक शब्दावली का प्रयोग होगा तो वह भी ऑप्शन गलत होगा। अगला है कहीं पे सीमित, सीमित का मतलब है कि बच्चे को आत्म प्रकटीकरण या उसके विचारों की अभिव्यक्ति का मौका ना देना, सीमित कर देना, बैठ जाओ नहीं बताना है, तो ऐसे ऑप्शन हमेशा गलत रहेंगे। अगर कहीं पे दोस्तों कठोर अनुशासन की बात, कहीं पर भी अनुशासन की बात करे, कठोर अनुशासन की बात करे, तो सारे ऑप्शन आपके क्या होते हैं, गलत होते हैं। ऐसा नहीं करना है कि बच्चे को अनुशासित करना है या बहुत कठोर अनुशासन में रखना है, क्योंकि आपको बच्चों के साथ मित्रवत व्यवहार करना है। तो ऐसे ऑप्शन हमेशा गलत होते हैं। दोस्तों अगर किसी बच्चे की किसी बच्चे से तुलना की जा रही है तो ऐसे ऑप्शन हमेशा गलत होंगे। पुस्तकीय ज्ञान की बात की जा रही है तो पुस्तकीय ज्ञान भी सही नहीं होता है। तो दोस्तों हमने देखा इतने नकारात्मक शब्द जो हैं, इतने नेगेटिव वर्ड जो हैं, अगर आपके ऑप्शन में आ रहे हैं तो वह ऑप्शन आपका गलत होगा। और जितने भी पैंसठ प्लस हम लोग पॉजिटिव टैग वर्ड पढ़े हैं वो अगर आपके ऑप्शन में आ रहे हैं तो वही ऑप्शन हमेशा सही होंगे। तो इसलिए उन पैंसठों को और इन सोलह को आप अपने दिमाग में सेट कर लें। अब ये पैंसठ और सोलह आपके मनोविज्ञान में भी काम देंगे, पर्यावरण में भी काम देंगे, संस्कृत में भी काम देंगे, हर सब्जेक्ट में काम देंगे। लेकिन हम अलग से संस्कृत के लिए, सामाजिक विज्ञान, पर्यावरण के लिए, मैथ के लिए अलग से टैग वर्ड लेकर आएंगे। तो इसलिए दोस्तों वीडियो को देखिए और अच्छे से इन टैग वर्ड को याद करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। धन्यवाद दोस्तों।